नमस्कार दोस्तों, Poonam Ki Jhatpat Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को मसूर दाल और आलू का पकौड़ा बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मसूर दाल और आलू का पकौड़ा। इसके लिए मैंने एक कप मसूर दाल को लिया है और इसे पाँच से छः घंटे भिगोया है। चार मीडियम साइज़ का आलू इस तरीके से लंबाई में काट लिया है। एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ, एक बड़ा चम्मच अदरक बारीक कटा, एक बड़ा चम्मच लहसुन बारीक कटा हुआ, मिर्च आपकी इच्छा अनुसार, हल्दी एक छोटी चम्मच, नमक एक छोटी चम्मच और धनिया मैंने एक बड़ा चम्मच लिया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मसूर दाल और आलू का पकौड़ा। इसके लिए सबसे पहले हमें दाल को पीसना होगा। दाल को ये देखिए मैं मिक्सिंग जार में डाल रही हूँ और इसे पीस लूँगी। ये देखिए ये हमारा दाल जो है पीस चुका है और चूल्हे पर मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया है और अब मैं आलू को पकाऊंगी। आलू में मैंने आधा कप पानी डाला है और अब मैं इसमें नमक और हल्दी डालकर इसे पकाऊंगी। इसमें मैंने आधी छोटी चम्मच नमक डाला है और अच्छे से मिलाकर आलू को पका लेना है। जल्दी पक जाए इसके लिए मैं इसे ढक दूंगी। ये देखिए चार से पाँच मिनट में आलू जो है बिल्कुल ये जो है पक चुका है। ये देखिए दबाने से बिल्कुल ये दब जा रहा है। और अब मैं इसे चूल्हे से उतार कर इसके पानी को निकाल लूँगी। पानी इसलिए निकाल ले रही हूँ ताकि हमारा बैटर पकौड़ा का ज़्यादा गीला ना हो जाए। और अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। और आलू को इस तरीके से टुकड़ों में कर लूँगी। ये देखिए बड़ी आसानी से इसे दबाकर टुकड़ों में कर लूँगी। ये देखिए मैंने इस तरीके से आलू को टुकड़ों में कर लिया है। और अब मैं इसमें मसूर दाल को मिलाऊंगी।
ये देखिए, और अब इसमें मैं हरा धनिया, प्याज, अदरक, लहसुन, जो लहसुन नहीं खाते इसे स्किप कर सकते हैं, और हल्दी और नमक। नमक मैंने कम मिलाया है क्योंकि मैंने आलू में नमक को डाला था। और अब इन सभी सामग्रियों को अच्छे से मिला लेना है। दोस्तों, ये जो पकौड़ा है खाने में बेहद स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए, ये हमारा बैटर जो है बिल्कुल तैयार हो चुका है और तेल भी हमारा बिल्कुल गर्म हो चुका है। ये देखिए, और अब मैं पकौड़ा तलना शुरू करती हूँ। एक एक कर इस तरीके से पकौड़े को बनाती जाऊंगी। और इसे पलट दूंगी। दोनों तरफ पकौड़ा को अच्छे से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन सेक लेना है। ये देखिए, ये जो पकौड़ा जो है बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है और अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। और इसी तरीके से बाकी का भी जो हमारा बैटर है पकौड़ा का, मैं पकौड़ा इस तरीके से बना लूँगी। और ये हमारा पकौड़ा बनकर तैयार हो चुका है और इसके ऊपर मैं थोड़ा सा चाट मसाला को डालूँगी, थोड़ा हरा धनिया को डाल दूँगी और इसे आप सॉस या चटनी के साथ खाएं। तो दोस्तों, आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताएं। यदि आपको अच्छा लगे तो आप इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching my video.